आज बड़ा मुबारक दिन है, बड़े दिनों बाद NLG इतनी बड़े गैप के साथ 50 खुल रहा है और NLG मेरी शुब कामना है कि इस आने वाली सीरीज में कम से कब 5-10 ऐसे गैप अपन होने चाहिए तो NLG खरिदारी की राय मेरी है, Z Entertainment पर काफी समय बाद स्टॉक में वापस से कल हमने मोमेंटम बनता हुआ देखा नीचे के लेबल्स पर एक पैटन बना है, जिसको राउंडिंग बॉटम पैटन कहते है, ब्रिक आउट आ चुका है दूसरा इवेंच्वल टार्गेट 275 और एक टार्गेट और दिये देता हूं और वो टार्गेट अनेजी 300 रुपे का होगा तो मुझे लगता है कि Z Entertainment दोबारा से 300 के लेवल्स को रिक्लेम करेगा, तो मेरी यहां खरिदारी करेगा कि 241 का चोटा स्टाप्रोंस और खरीदें आप 258, 245, 300 के टार्गेट लिए सिदारी सूप्रभाद